हेलो एवरीवन, आज का हमारा सवाल है hydrolysis of sucrose is given by the following reaction. Hydrolysis of sucrose का बात हो रहा है, sucrose plus H two it gives glucose and fructose. यहाँ से ग्लूकोज और फ्रक्टोज मिलता है, पता ही है। sucrose का हाइड्रोलाइसिस से आपको अल्फा डी ग्लूकोज मिलता है और बीटा डी माइनस फ्रक्टोज मिलता है। If the equilibrium constant Kc is इतना, केसी का वैल्यू भी दे दिया गया है, the value of delta G naught at the same temperature will be, delta G naught का वैल्यू आपको बताना है। तो delta G naught equal to क्या हो जाता है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट केसी गिवन है, तो ये R T L N K C हो जाता है। एल एन के टर्म में ही हमें लिखना है, तो इसलिए इसे 2.303 से मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। माइनस आर, आर के जगह पे 8.314 ले लेना है। टी, टी टेम्परेचर है 300 केल्विन, 300 ले लेना है। एल एन के सी, के सी का वैल्यू भी गिवन है 2 into ten to the power thirteen, तो के सी ऑलरेडी दिया हुआ है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। तो देख लीजिए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या है, माइनस एट पॉइंट थ्री वन फोर, ये प्लस वाला तो होगा नहीं, ये पहले ही आउट हो चुका है, फर्स्ट एंड फोर्थ। सेकंड और थर्ड ऑप्शन जो है वो जिंदा है, eight point three one four minus sign के साथ, 300 भी सही है, ये L N four into ten to power minus plus thirteen लिख रहा है, तो यहाँ पे आपका 4 होगा नहीं क्योंकि equilibrium constant K C directly given है, तो आपको तो दिमाग लगाने की कोई जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट केसी के जगह पे पुट कर दो इसका वैल्यू को, तो इसलिए जो सही आंसर है वो आपका ऑप्शन थर्ड हो जाएगा। Hope you understand this question. Thank you for watching video.